Hello everyone, welcome to Learner Bee. I am Shivani Chauhan. इस वीडियो में हम लोग देखेंगे Class8 SST History की बुक का chapter 9, The Making of National Movement 1870s to 1947। तो देखिए ये जो पिक्चर है इसमें हमें दिखाया गया है कि पुलिस ने टीयर गैस यानी कि आँसू गैस छोड़ दी है जो लोग उन पर जो लोग डिमॉन्स्ट्रेशन कर रहे हैं यानी कि प्रदर्शन कर रहे हैं क्विट इंडिया मूवमेंट को लेकर। क्विट इंडिया मूवमेंट क्या था? भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में हुआ था और इसमें फाइनली हमारे देश के लोगों ने विदेश इन लोगों से अंग्रेज़ों से कहा था कि अब तुम यहाँ से बस बहुत हो गया तुम्हारा, तुम चले जाओ। तो इससे पहले के जो इस किताब में चैप्टर्स हैं हम लोगों ने उसमें पढ़ा था कि British conquest of territories and take over of kingdoms. तो किस तरीके से ब्रिटिशर्स ने हमारे देश में जो अलग-अलग टेरिटरीज़ थीं यानी कि अलग-अलग इलाकों को अपने कब्ज़े में लिया। Introduction of new laws and administrative institution, नए नए कानून लेकर के आए, नए नए एडमिनिस्ट्रेटिव इंस्टीट्यूशन जैसे कि सिविल सर्विसेज हो गया और पार्लियामेंट हो गया, इस तरीके की चीज़ें पहले हमारे देश में नहीं होती थी, तो ये लेके आए अंग्रेज़। हमारे जो किसान थे और जो कबीलों में रहने वाले ट्राइबल्स लोग थे उनकी लाइफ पे भी काफ़ी असर पड़ा था अंग्रेज़ों के आने से। Educational changes in the nineteen century, nineteen century में पढ़ाई लिखाई में भी काफ़ी ज़्यादा बदलाव आए थे। Debates regarding the condition of women, women की जो हालत थी उसके लिए जैसे कि सती प्रथा होती थी उसको एबॉलिश किया गया है ना। अंग्रेज़ों ने वुमेन के लिए कुछ अच्छे काम भी किए हैं, विमेन विडो रीमैरिज, वुमेन को पढ़ने का अधिकार दिया है ना। Challenges to the caste system, हमारे देश में जो कास्ट सिस्टम जाति प्रथा थी उस पर भी काफ़ी ज़्यादा चैलेंज किया गया, उसको भी हटाने की कोशिश की गई। Social and religious reform, social समाज में काफ़ी सारे बदलाव, अच्छे बदलाव लाए गए। रिलीजियस हमारे जो धर्म में जो अंधविश्वास थे वो काफ़ी हद तक छटने लगे थे, उनके बारे में लोग बात करने लगे थे, कहने लगे थे ये सब चीज़ें सही नहीं हैं। Revolt of 1857 and its aftermath, तो 1857 का जो रिवोल्ट था जिसमें रानी लक्ष्मीबाई ने अपनी जान दी थी, तात्या टोपे है ना, बहादुर शाह ज़फ़र, बहुत सारे नेता थे है ना, हाँ, उनके बारे में हमने, और उसके बाद क्या क्या कंडीशन रही थी देश की। The decline of crafts and growth of industries, तो हमारे देश के जो हथकरघा का काम करने वाले लोग थे, जैसे कि, अ, अलग-अलग तरीके की कारीगरी होती थी, तो उस सब का डिक्लाइन आ गया क्योंकि उन वो लोग किसके लिए काम करते थे, राजों के लिए, अमीर लोगों के लिए। वो लोग तो रहे नहीं और ब्रिटिशर्स को वो सब चीज़ें इतनी पसंद नहीं थी। और ब्रिटिशर्स ने क्या किया, हमारे देश में आकर के अलग-अलग इंडस्ट्रीज़ लगाई। तो क्या-क्या हुआ ये सब हमने इससे पहले के चैप्टर्स में पढ़ा है। ये सारी की सारी चीज़ें जो आपने पढ़ी इन इश्यूज़ पे आपको मतलब आया समझ में कि इंडियन क्यों डिसकंटेंटेड थे। डिसकंटेंट होने का मतलब होता है क्यों परेशान थे ब्रिटिश रूल से। अलग-अलग डिफरेंट ग्रुप, अलग-अलग क्लासेस जो है डिससेटिस्फाइड थी, क्यों उनको अच्छा नहीं लग रहा था अंग्रेजों का शासन।
एमर्जेंस ऑफ नेशनलिज्म, तो नेशनलिज्म यानी कि राष्ट्रवाद की भावना, हमारे अंदर ये फीलिंग आना कि ये देश हमारा है, अगर इस देश में कुछ गलत हो रहा है, देश के लोगों के साथ कुछ गलत हो रहा है, तो ये हमारा कर्तव्य बनता है हम उसे ठीक करें। तो एमर्जेंस ऑफ नेशनलिज्म, ये देशभक्ति की भावना किस तरीके से लोगों में आई। इससे पहले हम लोगों ने अभी थोड़ा सा पहले देखा कि इंडिया के लोगों के पास एक क्रूशियल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, वो ये था कि what is this country of India and for whom is it meant, ये देश क्या है और ये देश किसके लिए है। आंसर धीरे-धीरे लोगों के सामने आने लगा। इंडिया के लोग जो कि इस देश में रहते हैं, सारे के सारे लोग जो इस देश के निवासी हैं, चाहे वो किसी क्लास के हों, वो अमीर हों, गरीब हों, चाहे उनकी चमड़ी का, उनकी बॉडी का कलर कुछ भी हो, वो किसी भी कास्ट के हों, कोई भी भाषा बोलते हैं, औरत हो या आदमी हो, सबके सब जो इस देश में रहते हैं वो इस देश के नागरिक हैं और उनमें देशभक्ति की भावना जगाने का आप काम करना था। And the country, its resources and systems were meant for all of them. ये देश, इस देश के जितनी भी चीज़ें हैं, जो रिसोर्सेज हैं, संसाधन हैं, जो भी, जो भी काम हो रहे हैं वो इस देश के लोगों के लिए होने चाहिए। इस आंसर के साथ आता था कि भाई ब्रिटिशर्स हमारे देश के रिसोर्सेज को, हर चीज़ को अंग्रेज़ क्यों कंट्रोल कर रहे हैं, इवन इंडियंस की लाइफ को भी वो लोग क्यों कंट्रोल कर रहे हैं, और भाई ये सब जो अनफेयर ट्रीटमेंट चल रहा है, इंडियंस के साथ बुरा बर्ताव किया जा रहा है, ये तो होना नहीं चाहिए। ये कॉन्शियसनेस, मतलब ये समझ जो है वो धीरे-धीरे आने लगी थी लोगों में, और फिर पॉलिटिकल एसोसिएशंस बनने लगी थी 1850 के बाद। तो 1857 में तो विद्रोह हुआ था, है ना, उससे पहले ही लोगों के समझ में आने लगा था कि भाई देखो विद्रोह तो तभी होगा ना जब लोगों के समझ में आएगा कि भाई कुछ तो गड़बड़ है। तो गड़बड़ थी तो एसोसिएशंस बनने लगी थी, स्पेशली नाइनटीन एटीन सेवेंटीज़ और एटीन एटीज़ में एसोसिएशन बहुत ज़्यादा बढ़ के आ गई थी, और ज़्यादातर जो है most of them were led by English educated professional such as lawyers. तो इंग्लिश एजुकेटेड यानी कि अंग्रेजी भाषा में जिन्होंने अपनी शिक्षा प्राप्त की थी, जो इंग्लिश लैंग्वेज में पढ़े हुए प्रोफेशनल, प्रोफेशनल्स थे ना, जैसे कि वकील हो गए, स्पेशली उस समय पर ज़्यादातर लोग लॉ करते थे, जैसे आजकल सब बीटेक करते हैं, ऐसे ही उस समय पर सब लोग लॉयर्स बनते थे, मतलब ज़्यादातर लोग। तो जो पढ़े लिखे लोग होते थे वो लॉयर्स थे, है ना, उन लोगों ने ये सब मुद्दे उठाए कि भाई देश में क्या चल रहा है, क्योंकि उनको कानूनों की भी समझ थी। More important one were the Poona Sarvajanik Sabha. Poona Sarvajanik Sabha बनाई गई, Indian Association, Madras Mahajan Sabha, Bombay Presidency Association and of course the Indian National Congress. तो आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनाई गई 1870s से लेकर के 1880s के टाइम पे, या फिर आपसे बोला जाए कि प्री प्री कांग्रेस ऑर्गेनाइजेशन, मतलब कांग्रेस से पहले कौन-कौन सी ऑर्गेनाइजेशन बनी थी, तो पूना सार्वजनिक सभा, इंडियन एसोसिएशन, मद्रास महाजन सभा, बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन, ये सारी की सारी ऑर्गेनाइजेशन कांग्रेस से थोड़ा पहले बनी थी और इन्होंने अपना काम करना, अवेयरनेस फैलाना लोगों में शुरू कर दिया था। तो देखिए, Note the name Poona Sarvajanik Sabha. The literal meaning of Sarvajanik is for all. सार्वजनिक का मतलब होता है जो सभी लोगों के लिए होता है। Though many of these association function in specific part of the country, their goal were stated as the goal of all the people of India. देखिए, जो सारी ऑर्गेनाइजेशंस थी ये इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में काम कर रही थी, बट इन ऑर्गेनाइजेशन का जो गोल था वो सिर्फ उसी पार्ट, देश के उस पार्ट के लोगों के लिए काम करना ही नहीं था, बल्कि पूरे देश के लिए काम करना था। भले वो एक रीजन में हो, बट वो रीजनल नहीं थी, वो पूरे इलाकों में की सोच को लेकर के आगे चल रही थी। कम्युनिटी और क्लास, मतलब कोई भी जाति हो, कोई भी धर्म हो, सबके लिए ये ऑर्गेनाइजेशंस काम करती थी। और ये बातें क्या करती थी, they worked with the idea that the people should be sovereign. तो इनका जो ये ऑर्गेनाइजेशंस थी, इनका आइडिया था कि जो लोग हैं ना हमारे देश के, वो सोवरेन होने चाहिए। सोवरेन कौन होता है? जो सबसे ऊपर होता है या फिर जिस पर कोई विदेशी ताकत का हक नहीं होता। Capacity to act independently without outside interference. जैसे कि अगर आप सोवरेन हैं तो आप अपनी मर्जी से काम कर सकते हैं, कोई और आप पे इन्फ्लुएंस डाल के आपसे काम नहीं करवा सकता। ये होती है सोवरेनिटी। तो they worked with the idea that people should be sovereign. तो ये जो ऑर्गेनाइजेशंस थी इस आइडिया पे काम करती थी कि लोगों के पास ताकत होनी चाहिए। एक मॉडर्न कॉन्शियसनेस, एक नई सोच डेवलप कराने की कोशिश करती थी नेशनलिज्म के प्रति, राष्ट्रवाद के प्रति। दूसरे वर्ड्स में हम कहें, ये चाहती थी ये ऑर्गेनाइजेशन कि इंडिया के लोग एम्पावर हों और अपने डिसीजंस, मतलब इंडिया के लोगों के हाथ में ताकत है और अपने देश के लिए खुद हम डिसीजन ले सकें, ना ही कोई बाहर से आए हुए लोग। जो डिससेटिस्फैक्शन था, मतलब नाराज़गी आप कह सकते हैं ब्रिटिश रूल से, वो काफ़ी ज़्यादा इंटेंसिफाई हो गई थी, काफ़ी बढ़ गई थी 1870 से 1880s के टाइम पर, क्योंकि आर्म्स एक्ट पास हुआ था। आर्म्स एक्ट पास हुआ था 1878 में। तो इस एक्ट ने ना कह दिया था कि भाई अंग्रेज़ ही आर्म्स रख सकते हैं, कोई इंडियन आर्म्स, आर्म्स का मतलब क्या होता है? हाथ नहीं होता, आर्म का मतलब, आर्म्स का मतलब होता है बंदूक, असला बारूद, ये इंडियन लोग नहीं रख सकते। इसी साल 1878 में वर्नैक्युलर प्रेस एक्ट भी आया। वर्नैक्युलर का क्या मतलब होता है? Local language, common local language जो होती है ना, उसको वर्नैक्युलर वर्नैक्युलर लैंग्वेज बोलते हैं, जैसे आपकी इलाके की भाषा है ना। तो वर्नैकुलर प्रेस एक्ट, प्रेस एक्ट आया। अंग्रेज़ों के लिए वर्नैकुलर जितनी भी भाषाएं थी, इंग्लिश के अलावा उनके लिए इंडिया की सारी भाषाएं वर्नैकुलर थी। तो वर्नैकुलर प्रेस एक्ट जो आया वो इसलिए आया था ताकि जितनी भी जो प्रेस हैं, यानी कि जो मीडिया है, न्यूज़पेपर्स हुआ करते थे उस समय पर, तो, तो न्यूज़पेपर्स को चुप कराया जा सके। मतलब अगर वो न्यूज़पेपर्स अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़, अंग्रेज़ सरकार के ख़िलाफ़ कुछ बोलेंगे, यानी कि कोई भी ऑब्जेक्शनेबल कंटेंट छापेंगे, तो उनकी प्रेस को पूरी तरह सील कर दिया जा सकता है और सब कुछ ख़त्म कर दिया जा सकता है। मतलब न्यूज़पेपर और प्रिंटिंग प्रेस को भी जो है गवर्नमेंट कन्फिस्केट कर सकती है, मतलब अपने कब्जे में ले सकती है। 1883 में there was a furore over the attempt by the government to introduce the Ilbert Bill. तो एक ये इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी भी हुई थी, इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी जो कि हुई थी 1883 में। तो इसमें क्या हुआ था ना कि आ, कुछ लॉ इस तरीके की बनाने की कोशिश की जा रही थी कि जो इंडिया में अंग्रेज़ हैं, अगर उन्होंने कुछ गलत किया है तो कोर्ट में जो केस जाएगा उस केस का जज एक इंडियन पर्सन भी हो सकता है। तो इक्वालिटी प्रमोट करने की बात करी जा रही थी, बट ब्रिटिशर्स ने कहा कि भाई ठीक है, हम हम कोई गलत काम करेंगे बट एक इंडियन जज हम पर फैसला नहीं सुनाएगा, हम ये नहीं मानेंगे। तो बहुत ही ज़्यादा दिक्कतें हो गई थी। फिर गवर्नमेंट ने ये बिल वापस ले लिया कि भाई अंग्रेज़ों को तो अंग्रेजी जज ही जो है वो सज़ा सुनाएगा या जो भी करेगा, इंडियन जज नहीं कर सकता। अब इससे इंडियंस को बड़ा धक्का लगा कि मतलब ये हम पे अपनी चला रहे हैं और हम जज होकर के इनकी गलत काम की भी सज़ा नहीं दे सकते। तो ये इवेंट जो है वो रेशियल एटीट्यूड, रेशियल का क्या मतलब होता है? देखिए रेस जो है वो इस शब्द से आया है कि हम लोगों के जैसे फिजिकल फीचर्स होते हैं ना, वो एक रेस में काउंट होते हैं। जैसे कि जो लोग एक जैसे दिखते हैं वो एक रेस के हुए, जैसे कि ह्यूमन बींग्स है, आँख नाक हाथ पैर तो सबके ही हैं, बट फिर भी फेशियल फीचर्स, हमारी स्किन का कलर है ना, बालों का कलर और काफ़ी सारी चीज़ें अलग अलग होती हैं। तो जो सारे एक जैसे लगते हैं ना वो आ, मतलब सेम रेस के होते हैं। जैसे कि जो ये वाइट पीपल हैं इनको ना कॉकेशियन रेस का माना जाता है। कॉकेशियन माउंटेन्स माउंटेन रेंजेस हैं यूरोप के ईस्टर्न पार्ट में है। तो ऐसा माना जाता है जो वाइट रेस है, जो गोरी चमड़ी के लोग हैं, ये कॉकेशियन रेस के हैं। जैसे कि हम लोग हैं तो हम लोग इंडियन रेस के हैं, ऑस्ट्रो इंडियन रेस के, कि हम इस तरीके के दिखते हैं। तो अलग अलग रेसेज होती हैं। तो ये रेशियल एटीट्यूड दिखाया था ब्रिटिशर्स ने इंडियंस के खिलाफ कि भाई आप लोग इंडियन हो और आप, हम आ, मतलब आपके लोग हमारे लोगों को जो है सज़ा वज़ा कुछ नहीं सुना सकते। तो ये रेस का मतलब बता दिया मैंने आपको, इस चैप्टर से रिलेट नहीं है इसका, बट पता होना चाहिए। तो need for all India organisation of educated Indians had been felt since 1880। तो 1880 के टाइम से ही एक आ, मतलब आने लगा था दिमाग में कि भाई कोई ऐसी ऑर्गेनाइजेशन होनी चाहिए जिसमें सारे पढ़े लिखे लोग हों। बट इल्बर्ट बिल कंट्रोवर्सी ने बहुत ज़्यादा इसको बढ़ा दिया था कि भाई हमारे देश के लोगों को किस तरीके से आप लोग कोई भी रिप्रेजेंटेशन नहीं देना चाहते हैं। तो इंडियन नेशनल कांग्रेस फॉर्म हुई। तो कांग्रेस में 72 डेलीगेट्स, मतलब 72 लोग जो है वो बॉम्बे में मिले in December 1885 in the leadership of Dadabhai Naoroji. Dadabhai Naoroji को the grand old man of India भी कहा जाता है। Pherozeshah Mehta, Badruddin Tyabji, W C Banerjee, Surendranath Banerjee, Romesh Chandra Dutt, S Subramaniam Iyer among others. तो ये सारे के सारे काफ़ी इंपॉर्टेंट पर्सनालिटीज़ थी जो इंडियन नेशनल कांग्रेस जिन्होंने ज्वाइन करी, और ये मेनली कलकत्ता और बॉम्बे के ही लोग थे। नौरोजी जो थे वो एक बिजनेसमैन थे, एक पब्लिसिस्ट थे। पब्लिसिस्ट जो कि अपने आइडियाज़ को पब्लिश करता है लिख के, बोल के या स्पीचेस के थ्रू, है ना, रिपोर्ट्स के थ्रू। ये रहते तो लंदन में थे और ब्रिटिश पार्लियामेंट, आप लोगों से एक क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है कि कौन से इंडियन हैं जो कि ब्रिटिश पार्लियामेंट में भी रिप्रेजेंटेटिव रहे थे, मतलब वो ब्रिटिश पार्लियामेंट के मेंबर रहे थे। उसका आंसर है दादा भाई नौरोजी।
ठीक है, तो ये दादा भाई नौरोजी के बारे में। और इसके एक को और मेंबर थे कांग्रेस के, रिटायर्ड ब्रिटिश ऑफिशियल थे A O Hume, also played a important part in bringing Indians from the various regions together. तो ए ओ ह्यूम का भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल था I N A, Indian National Congress को बनाने का, I N C sorry, Indian National हर भी वो तो है ना अलग है। तो आ, कौन कौन बोल सकता है, तो इंडियन मिरर जो है ये लिखा करते थे, बदरुद्दीन त्याबजी का न्यूज़पेपर था और इसमें यह था कि कौन कौन कम्युनिटी, कौन कौन इंडिया के लिए बात करेगा, इंडिया की फ्रीडम के लिए। देखिए दादा भाई नौरोजी की फ़ोटो है और ये इम्पोर्टेंट है यहाँ पर। द दादा भाई नौरोजी ने एक किताब लिखी थी, फर्स्ट इकोनॉमी की किताब थी, जिसमें ये दिखाया गया था कि इंडिया में ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है। ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब है कि इंडिया का पैसा ब्रिटेन में ले जाया जा रहा था। कैसे? क्योंकि इंडिया ऑलरेडी हम लोग इतने ज़्यादा उनको टैक्स पे कर रहे थे और फिर वो वो यहाँ से हम लोगों को सामान महंगा महंगा बेचते थे और फिर यहाँ पे अंग्रेज़ लोग जो काम करते थे वो इंडिया से ही उनको सैलरी दी जाती थी और वो लोग वहाँ ब्रिटेन में जाके खर्च करते थे। तो ये थी ड्रेन ऑफ वेल्थ, वेल्थ पैसा ड्रेन किया जा रहा है, मतलब हमारे से खींच करके ब्रिटेन में भेजा जा रहा है। तो दादा भाई नौरोजी जो थे, इनकी एक किताब थी poverty and un British rule in India, offered a scathing criticism of the economic impact of British rule. तो इंडिया में जो ब्रिटिश रूल का इकोनॉमिक इफेक्ट हुआ था, यानी कि पैसे से रिलेटेड जो इंडिया में इफेक्ट हुआ था अंग्रेज़ों के शासन का, उसके बारे में बताया गया है poverty and the un British rule in India. ये किताब है दादा भाई नौरोजी की। अन ब्रिटिश का मतलब है क्योंकि ब्रिटिशर्स को जेंटलमैन सभ्य माना जाता था, बट इंडिया में तो सभ्य लोगों जैसी कोई भी हरकतें वो लोग नहीं कर रहे थे। तो un British rule. A nation in the making, nation in the making का क्या मतलब है? एक राज्य, एक राष्ट्र जो बन रहा है। It is often been said that Congress in the first twenty years was moderate in its objective and methods. तो देखिए कांग्रेस को ना दो भागों में वैसे बांटा नहीं जाता है, कांग्रेस खुद को नहीं कहती थी बट लोग बांटते हैं, एक मॉडरेट्स और एक एक्सट्रीमिस्ट्स। तो देखिए मॉडरेट का मतलब होता है जो इंसान बीच के रास्ते पर चलता है, जैसे कि अच्छा बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम नहीं, हम दंगा फसाद भी नहीं करेंगे, हम बिल्कुल ही झुक भी नहीं जाएंगे, बट हम गवर्नमेंट के सामने अपनी बात को रखेंगे सही तरीके से, वो ये थे मॉडरेट्स। तो मॉडरेट्स जो हैं उनके ऑब्जेक्टिव्स मेथड्स क्या थे? तो इन ऐसा कहते हैं कि आईएनए की जो स्टेब्लिशमेंट हुई थी 1885 में, लगभग 20 साल तक, यानी कि 1905 तक कांग्रेस अपने बातों में और अपने कामों में मॉडरेट थी। तो इसमें क्या था, ये लोग मॉडरेट किस तरीके से काम करते थे, ये जो इंडियन गवर्नमेंट में एडमिनिस्ट्रेशन में थे, और ये चाहते थे कि जो लेजिस्लेटिव काउंसिल है, लेजिस्लेटिव काउंसिल यानी कि जहाँ पर कानून बनाए जाते हैं वो ज़्यादा रिप्रेजेंटेटिव हो, उसमें ज़्यादा पावर मिले इंडिया के प्रोविंसेस को, ठीक है। और ऐसे प्रोविंसेस में यानी कि ऐसे इलाकों में भी जो है लेजिस्लेटिव काउंसिल बनाई जाए जहाँ पर पहले नहीं थी। इन्होंने कहा कि इंडियंस को हाई पोस्ट देनी चाहिए गवर्नमेंट में, गवर्नमेंट में इंडियंस हाई पोस्ट पे नहीं थे, तो इन्होंने कहा कि इंडियंस को भी हाई पोस्ट दो। इसके लिए इन्होंने कहा कि जो सिविल सर्विस यानी कि आज के टाइम पर जो आईएएस इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस का जो एग्ज़ाम होता है, उसको पहले आईसीएस इंडियन सिविल सर्विस के एग्ज़ाम से जाना जाता था, और वो पहले इंडिया में नहीं होता था, वो सिर्फ और सिर्फ लंदन में होता था। और नेताजी सुभाष चंद्र बोस ने एग्ज़ाम क्लियर भी किया था, बाद में छोड़ दिया था अपने देश की सेवा करने के लिए। तो the demand for Indianization of administration was part of movement against racism. तो रेसिज्म भेद, रंग भेद की नीति, रंग भेद की नीति नहीं, हाँ, रेसिज्म का मतलब है नस्ल भेद की नीति। नस्ल भेद मतलब आप अलग दिखते हैं तो आप हमसे अलग हैं, हम आपके साथ भेदभाव करेंगे, ये वाली कंडीशन होती है। तो demand for the Indianization of the administration was a part of movement against racism. तो रेसिज्म के खिलाफ ही इंडियनाइजेशन, इंडियनाइजेशन का क्या मतलब है? एडमिनिस्ट्रेशन क्या होता है? जहाँ पे सरकारी काम होता है वो होता है एडमिनिस्ट्रेशन। उस एडमिनिस्ट्रेशन में अगर इंडियन लोग जाएंगे तो वो इंडियनाइजेशन ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन हो गया ना। तो ज़्यादा जॉब्स जो हैं उस समय मोनोपोलाइज्ड थी। मोनोपोली का मतलब होता है कि भाई एक ही पर्सन के कब्जे में थी सारी की सारी वाइट जॉब्स, ठीक है, white officials. And the British generally assumed that Indian could not be given positions of responsibility. अंग्रेज़ों को लगता था कि भाई अ, मतलब इंडियंस को कोई रिस्पॉन्सिबल पोजीशन नहीं दे सकते। तो ब्रिटिश ऑफिसर्स जो है वो मेजर पार्ट सारी की सारी अपनी सैलरी का अपने ब्रिटेन में भेज रहे थे। तो इंडियनाइजेशन ये होप थी कि जो ड्रेन ऑफ वेल्थ हो रहा है ना, सारा पैसा इंग्लैंड में जा रहा है, वो इंडिया में रह जाएगा। और डिमांड थी कि भाई separation of judiciary from the executive. Separation of judiciary का क्या मतलब है? देखिए जुडिशियल ब्रांच कौन सी होती है? जो जजेस होते हैं। एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं? जो लॉ बंच, जो लॉ बनाते हैं वो तो लेजिस्लेचर होते हैं। हमने आपको सिविक्स में पढ़ाया है कि लेजिस्लेटिव ब्रांच कौन सी होती है? जो कानून बनाने का काम करती है। कानून को लागू करवाने का काम कौन करता है? एग्जीक्यूटिव करता है। जुडिशरी ये देखती है कि भाई कानून अगर समाज में उसका सही पालन नहीं हुआ है, उसका हनन हुआ है, तो केसेस जाते हैं जुडिशरी में। तो एग्जीक्यूटिव कौन होते हैं? जो कानूनों को लागू करवाने का काम करते हैं। हमारे मिनिस्टर्स, जैसे कि प्राइम मिनिस्टर, डिफेंस मिनिस्टर है ना, ये लोग तो ये होते हैं एग्जीक्यूटिव। तो अंग्रेज़ों, हमारे देश के जो नेता थे उस समय, उन्होंने अंग्रेज़ों से कहा कि भाई जुडिशरी मतलब जज भी वही है और कानून जो लागू करवा रहा है और जो जज है दोनों एक ही, ऐसा तो नहीं चलता भाई, इन दोनों को अलग अलग करो, आर्म रिपील करो। रिपील का मतलब होता है हटाओ आर्म्स एक्ट को। And the freedom of speech and expression, हमारा जो कौन सा आर्टिकल है, आर्टिकल आप लोगों को पता है अगर आपकी एट्थ क्लास की बुक में ही है, सिविक्स में, freedom of speech and expression article 19, article 19 of Indian constitution. हमारे जो फंडामेंटल राइट्स होते हैं आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 35, सॉरी आर्टिकल 13 से स्टार्ट हो जाते हैं। आर्टिकल 13 से लेकर के 35 तक हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे फंडामेंटल राइट्स है ना, उन्हीं फंडामेंटल राइट्स में से एक है freedom of speech and expression. मतलब आप लोगों को बोलने की आज़ादी है, आप जो बोलना चाहते हैं, मतलब ये नहीं है कि आप किसी को कुछ गलत बोलेंगे, एक लिमिट, लिमिट में मतलब यही है आप सही तरीके से अपनी बात रखिए, वो है freedom of speech and expression. तो आज के समय पर हमारे देश में है, उस समय पर नहीं थी जब हमारे देश में अंग्रेज़ों का कंट्रोल था, तो ये भी डिमांड करते थे। The early Congress also raised a number of economic issues. कुछ इकोनॉमिक इश्यूज भी रेज करे, जैसे कि इन्होंने कहा It declared that British rule had led to poverty and famines. Poverty होता है गरीबी, फेमीन्स होता है भुखमरी। हमारे देश में पहले कभी भुखमरी नहीं आई थी अंग्रेज़ों के आने से पहले, बट जब ये ब्रिटिशर्स आए तो कंटिन्यूस फेमीन्स आई थी। 1940 के टाइम पे ऐसे कहते हैं कि बंगाल की 1/3 पॉपुलेशन फेमीन्स की वजह से ख़त्म हो गई थी, क्योंकि बंगाल में जो चावल उग रहा था वो सेकेंड वर्ल्ड वॉर के सोल्जर्स को भेजा जा रहा था। तो इंक्रीज इन लैंड रेवेन्यू, अब अंग्रेज़ आए तो लैंड रेवेन्यू बहुत ज़्यादा बढ़ाया गया है ना, और इससे एम्प्रोविश कर दिया, मतलब पीजेंट्स थे, ज़मींदार थे, उनके पास पैसे नहीं बचा था, मतलब 90-90% ये लोग टैक्स ले लिया करते थे, खाने तक के पैसे नहीं होते थे, फिर कहते थे कि घास बेच करके हम लोगों को टैक्स दो, इस तरीके की बातें भी होती थी। तो और सारा का सारा जो अनाज उगता था वो ब्रिटेन को एक्सपोर्ट कर दिया जाता था यूरोप में, क्योंकि है ना इसकी वजह से क्या हुआ, इंडिया में फूड शॉर्टेज हो गया, इंडिया में खाने की कमी हो गई। कांग्रेस ने डिमांड की कि भाई जो रेवेन्यू है इतना ज़्यादा कर ले रहे हो ये कम करो, मिलिट्री एक्सपेंडिचर कट, कट करो, आप लोग इतना ज़्यादा मिलिट्री पर ये फ़ौज रखने में क्यों इतना खर्चा करते हो, और ज़्यादा फंड दो इरीगेशन के लिए, यानी कि खेतों में सिंचाई करने के लिए आप ज़्यादा पैसा दो। It passed many resolutions on salt tax, तो सॉल्ट टैक्स नमक कानून जो कि दांडी मार्च हुई थी 1930 में, है ना, फिर गांधी जी ने दांडी मार्च करी थी कि भाई नमक जो है वो नेचुरली बन रहा है, आप उस पर कैसे टैक्स लगा रहे हो, आपके बस चले तो आप हवा पे भी टैक्स लगा दो, तो इस तरीके का सॉल्ट टैक्स हटाओ, ऐसा भी अर्ली कांग्रेस ने कहा था। इंडियन लेबरर्स जो कि अब्रॉड जाते हैं, अब्रॉड में मतलब इंडिया के क्योंकि भाई खूब पॉपुलेशन है, तो अंग्रेज़ ब्रिटिशर्स एक टाइम पे पूरी दुनिया के 25% एरिया पे ब्रिटिशर्स का कब्जा था, तो भाई उन लोगों को लेबर चाहिए थी, तो बहुत सारा लेबर्स को भी उठा उठा के ज़बरदस्ती ले जाते थे। और उन्होंने फॉरेस्ट ड्वेलर्स को भी बहुत परेश-, फॉरेस्ट ड्वेलर्स यानी कि ड्वेलर का मतलब आप जहाँ रहते हैं, फॉरेस्ट मतलब जंगल, तो जंगल में जो रहने वाले लोग थे उनको भी बहुत परेशान करना था, क्योंकि रेलवे के लिए उनको लकड़ी चाहिए होती थी, बोट्स बनाने के लिए लकड़ी चाहिए होती थी, तो खूब जंगल कट रहे थे। इससे क्या हो रहा था, मतलब बहुत ही ज़्यादा परेशानियाँ हो रही थी। इस सबसे शो हुआ कि जो एजुकेटेड एलीट थे ना, एजुकेटेड पढ़े लिखे एलीट अमीर लोग थे, ये आ, मतलब ज़्यादातर कांग्रेस में थे। तो कांग्रेस जो है सिर्फ और सिर्फ प्रोफेशनल लोगों के लिए या फिर ज़मींदार या फिर इंडस्ट्रियलिस्ट के लिए ही बात नहीं करती थी। हमें दिखता है कि वो इंडियन लेबरर्स के लिए बात करती थी, वो, अ, फार्मर्स के लिए बात करती थी, है ना, सबके लिए वो बात करती थी कांग्रेस। तो मॉडरेट लीडर्स चाहते थे कि डेवलप हो एक पब्लिक अवेयरनेस कि भाई लोगों को पता तो लगे उनके साथ गलत हो रहा है, अभी लोगों को तो समझ ही नहीं आता हमारे उनके साथ गलत हो रहा है, उन्हें तो लगा था भाई यही ज़िंदगी होती है। तो उनको ये समझ आए, लोगों ने उनको अवेयर करना शुरू करा, न्यूज़पेपर्स, अ, में चीज़ें छापी गई, आर्टिकल्स छापे गए कि भाई ब्रिटिश रूल जो है वो इंडिया में इकोनॉमिक ड्रेन कर रहा है, आप गरीब नहीं हो, आपका देश तो बहुत अमीर है, ये पैसा अंग्रेज़ लेके जाना अपने देश में। ये जो अवेयरनेस है ये क्रिएट की गई हमारे लीडर्स के द्वारा। तो, अ, क्रिटिसाइज़ किया गया ब्रिटिश रूल को किस तरीके से अलग-अलग तरह से ये लोग हमें लूट रहे हैं, तो देश के अलग-अलग हिस्सों में रिप्रेजेंटेटिव गए, पब्लिक ओपिनियन बनाई कि स्पीचेस दी और लोगों को मोबिलाइज़ किया, समझाया कि क्या हो रहा है और हमारी जो फ्रीडम है, जस्टिस है, हमें न्याय नहीं मिल रहा है या फिर हमारी फ्रीडम कितनी इंपॉर्टेंट है, इंडियन को किस तरीके से डिमांड करनी चाहिए, ये सारी की सारी चीज़ें जो है लोगों को समझाई गई और गवर्नमेंट को अवेयर कराया गया कि भाई इंडियन की ये फीलिंग है, काम कर लो सही से।
तो देखो आगे का चैप्टर वीडियो बड़ा हो जाएगा काफ़ी, आगे का चैप्टर हम लोग आगे आने वाले वीडियो में देखेंगे। Thank you.